Hello and welcome, आप देख रहे हैं ख्याल आपका और मैं हूं आपके साथ अनुज शर्मा। आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने हेल्थ सेगमेंट में, जिसका मकसद है आपको हेल्थ से जुड़ी हर एक जानकारी देना। आज हम बात करेंगे चेस्ट इन्फेक्शन के बारे में। खांसी, जुकाम, सीने में दर्द, सांस लेने में दिक्कत, इस समय यह सब लक्षण कोरोना के हैं, लेकिन अगर टेस्ट नेगेटिव आता है तो ये चेस्ट इन्फेक्शन के लक्षण भी हो सकते हैं। यह किसी भी मौसम में हो सकते हैं, लेकिन बदलते मौसम में इसके मामले ज़्यादा आते हैं। चेस्ट इन्फेक्शन क्या है और इससे कैसे निजात पाया जाए, आज इन्हीं सवालों के जवाब जानने के लिए हमारे साथ हैं consultant respiratory pulmonology and sleep medicine Artemis hospital Gurugram से डॉक्टर शिवांशु राज गोयल। डॉक्टर गोयल, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में।
धन्यवाद, thank you so much for having me.
Doctor, मेरा पहला सवाल आपसे बहुत सिंपल है, चेस्ट इन्फेक्शन क्या होता है?
देखिए, मोटे तौर पे हम चेस्ट इन्फेक्शन को दो तरह से डिवाइड करते हैं। एक होता है जिसको हम बोलते हैं ब्रोंकाइटिस और दूसरा होता है निमोनिया। निमोनिया एक सीरियस फॉर्म का इन्फेक्शन है जिसको हम बोलते हैं, जिसमें जब हमारे लंग्स के अंदर धब्बा आ जाता है, जब एक्सरे में जो नजर आना शुरू हो जाता है। और ब्रोंकाइटिस मतलब वो लोग जिनको लंग्स के अंदर कंजेशन फील हो रहा है, खांसी आ रही है, बलगम आ रहा है और शायद बहुत रेयरली कभी फीवर आता है, लेकिन उसको हम ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। तो इन दोनों चीजों के कॉम्बिनेशन को हम चेस्ट इन्फेक्शन बोलते हैं।
ओके डॉक्टर, मेरा अगला सवाल आपसे यह है, ये इन्फेक्शन किन कारणों से होता है और ये इन्फेक्शन कितना गंभीर हो सकता है?
देखिए, ये जो इन्फेक्शन होता है ये हर तरह के अलग अलग कारण होते हैं। बैक्टीरियल कारण भी होते हैं, वायरल होते हैं और रेयर केसेस में फंगल या टी बी भी हो सकता है। लेकिन आज के टाइम पे जब हम बात कर रहे हैं तो मोस्ट कॉमन हमारे पास जो पेशेंट आ रहे हैं वो कोरोना के हैं और जनरल वायरल, जो एक सीजनल वायरल जिसको हम बोलते हैं। इसके बाद आते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शंस और फिर बहुत रेयर लोगों में फंगस या टी बी भी देखने को मिलता है।
ओके डॉक्टर, किन लोगों को चेस्ट इन्फेक्शन होने का खतरा सबसे ज़्यादा रहता है?
देखिए, ये जवाब इसका ऐसा है कि हम दिल्ली एन सी आर में रहते हैं, यहाँ पे हर एक को उतना ही खतरा है क्योंकि हम चारों तरफ एक बहुत ही प्रदूषण और स्मोक के अराउंड रह रहे हैं। हम लोग, चाहे वो छोटा बच्चा हो चाहे एक एजेड आदमी हो, हम एक खराब एनवायरनमेंट में सांस ले रहे हैं, तो everybody is equally affected. But अगर हम स्पेसिफाई करना चाहें तो ऐसे लोग जिनकी इम्यूनिटी कम है, जो एजेड हैं या, या मतलब साठ साल से ऊपर की उनकी उम्र है, डायबिटिक्स हैं, कैंसर के मरीज या जो लोग लॉन्ग टर्म में स्टेरॉइड ले रहे हैं, ऐसे लोगों को बहुत ज्यादा रिस्क रहेगा।
डॉक्टर, जैसा अभी आपने बताया कि दिल्ली में पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा रहता है, तो ये पॉल्यूशन कितना गंभीर मतलब मामला बन सकता है इस इन्फेक्शन के लिए?
देखिए, पोल्यूशन बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि हमें समझना होगा एक बात, जो हमारे लंग्स हैं ये एक ओपन ऑर्गन है। ओपन ऑर्गन मतलब हम जो भी सांस ले रहे हैं, चाहे वो धूल, मिट्टी, धुआं, ये सारा हमारे लंग्स के अंदर जा रहा है। तो जितना ही हमारी एयर साफ होगी उतना हमारे लंग्स आराम से काम करेंगे, और जितना हमारे एयर के अंदर पोल्यूशन की मात्रा ए क्यू I level ज्यादा होगा उतना लंग के ऊपर स्ट्रेस बढ़ जाएगा। दिल्ली एन सी आर के अंदर नॉर्मली भी ए क्यू I डेढ़ सौ से ऊपर रहता है, तो ये बहुत ज्यादा डेंजरस माना जाता है।
डॉक्टर हम्म हम्म ओके डॉक्टर, मेरा अगला सवाल आपसे यह है कि इसका टेस्ट कैसा होता है और कौन सा टेस्ट किया जाता है?
देखिए, ओवरऑल लॉन्ग टर्म में हमारे लंग्स की कैपेसिटी को देखने के लिए, लंग की हेल्थ को देखने के लिए एक टेस्ट होता है जिसको हम बोलते हैं लंग फंक्शन टेस्ट। ये क्लिनिक्स पे और हॉस्पिटल्स में आराम से हो जाता है। इससे हम लंग की हेल्थ के बारे में पता लगा सकते हैं कि हमने जो इतने सालों से हम जो इस पोल्यूशन में सांस ले रहे हैं या जो स्पेसिफिकली जो लोग स्मोक करते हैं उनकी लंग्स की हेल्थ कैसी है। इसको जानने के लिए लंग फंक्शन टेस्ट सबसे ईजी और अवेलेबल टेस्ट।
डॉक्टर, चेस्ट इन्फेक्शन को मेडिकल टर्म में कैसे डिफरेंशिएट करेंगे?
देखिए, वही जो मैंने अपने बिगनिंग में बताया कि चेस्ट इन्फेक्शन को हम ब्रॉडली दो तरह से बताते हैं, एक होता है ब्रोंकाइटिस और दूसरा होता है निमोनिया। ब्रोंकाइटिस के अंदर सिर्फ पेशेंट को सिम्टम आते हैं, खांसी होना, लंबे टाइम तक बलगम बनना, इसको ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। लेकिन जब ये एक फीवर का रूप ले ले और जब हम एक्सरे करने पे एक नया पैच या एक निशान, वाइट धब्बा नजर आना शुरू हो जाए, उसको हम निमोनिया बोलते हैं।
Okay
उसका अगला फॉर्म जब होता है, हम सी टी स्कैन करके देखते हैं तो उसी चीज को हम एक गहराई से देख पाते हैं। लेकिन ये एक सीरियस कंडीशन है।
okay
निमोनिया को कितना भी हो उसको हमें लाइटली नहीं लेना चाहिए।
ओके डॉक्टर, chest infection का इलाज कैसे किया जाता है?
देखिए, चेस्ट इन्फेक्शन जैसे मैंने बताया अलग अलग कारणों से होता है, चाहे वो बैक्टीरिया से हो, फंगस से हो, कोविड से हो या टी बी से हो, उस स्पेसिफिक रीजन का उसी तरह से इलाज किया जाता है। अगर हम नॉर्मल विंटर ब्रोंकाइटिस की बात करें, जो इस टाइम पे बहुत लोगों को हो रहा है, जिसके अंदर सीजन बदलने की वजह से खांसी या जुकाम हो रहा है, इसका हम एक जनरल इलाज किया जाता है जिसके अंदर हम एटिपिकल कवर देते हैं दवाइयों से, जिससे कि हमारे बैक्टीरिया मर जाएं, और दूसरा बलगम जो बन रहा है उसको निकालने में पेशेंट को सहायता मिले। कभी भी एक याद रखने का पॉइंट है, गीली खांसी के अंदर हम खांसी को सप्रेस नहीं करते हैं, ऐसा कोई कफ सिरप नहीं देते हैं जिससे खांसी रुक जाए, हम देते हैं जिससे कि खांसी बल्कि बलगम क्लियर हो जाए चेस्ट से। लेकिन अगर ये निमोनिया का फॉर्म ले ले या कोविड का फॉर्म ले ले तो उसका स्पेसिफिक उस बीमारी का इलाज किया जाता है।
Okay ओके डॉक्टर, मेरा अगला सवाल आपसे यह है, इस इन्फेक्शन से उभरने में कितना समय लगता है और क्या इस इन्फेक्शन से कोई सीरियस इशू हो सकता है?
देखिए, अमूमन जो नॉर्मल ब्रोंकाइटिस जो सीजनल चेंज में होता है उसके अंदर ऑलमोस्ट पाँच से सात दिन के अंदर पेशेंट्स ठीक होना शुरू हो जाते हैं, अगर उनको अच्छी तरह से डाइट दी जाए, हाइड्रेशन अच्छा रखा जाए, मतलब पानी ज़्यादा पिलाया जाए, ठंडी चीज़ें ना लें, गर्म चीज़ें लें और अपने डॉक्टर से सलाह कर लें, जो भी आपके फैमिली डॉक्टर हैं उनसे सलाह कर लें, तो अमूमन पाँच से सात दिन में पेशेंट ठीक हो जाता है। लेकिन अगर हम ये टी बी की बात करते हैं तो टी बी के पेशेंट्स का इलाज लंबा होता है और जो बैक्टीरियल निमोनिया होता है उसका भी इलाज हफ्ते से दस दिन तक होता है। इन दोनों चीजों के अंदर पेशेंट रिकवर करना शुरू कर देते हैं।
डॉक्टर गोयल, मेरा अगला सवाल आपसे यह है, छाती में कफ जमने से किन बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है हमें?
देखिए, छाती में कफ जमना बहुत ही कॉमन कंप्लेन है और ये बहुत कॉमन देखने को मिलता है। ये क्यों जमता है? क्योंकि जो हमारी लंग्स होती हैं इनका वन वे रास्ता है, मतलब सांस जाएगा भी वहां से और बाहर भी वहीं से आएगा। पेट की तरह नहीं होता कि हमने कुछ खाया और वो हमारे मोशन के साथ पास आउट हो गया। लंग्स के अंदर बलगम इकट्ठा होता रहता है। तो कफ जमने से आपको बेसिकली बिगनिंग में नॉर्मल ब्रोंकाइटिस, जिसको हम एक्यूट ब्रोंकाइटिस बोलते हैं, वो होगा, और अगर ये हमने सही टाइम पे नहीं कंट्रोल किया तो ये निमोनिया का फॉर्म ले लेगा। ये चीजें खतरे का कारण है और अगर हम निमोनिया को भी सही टाइम पे ना कंट्रोल करें तो वो निमोनिया गलना शुरू हो जाता है, जिसके अंदर हम डॉक्टर्स आपको बताते हैं कि आपके लंग्स में कैविटी हो गई है। इसका मतलब है कि लंग्स के अंदर छेद होना शुरू हो जाता है। तो जितना जल्दी हम इन चीजों को कंट्रोल करते हैं उतना ही जल्दी हम अपने लंग्स को बेटर बता पाते हैं।
ओके ओके डॉक्टर, मेरा अगला सवाल बड़ा एक महत्वपूर्ण सवाल है, क्या खाने से कफ बनता है और कफ में क्या नहीं खाना चाहिए जिससे कफ ना हो?
देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही ज्यादा पेशेंट्स हमसे पूछते हैं। आ, ये एक थोड़ा सा वेरिड क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि हर एक को एक स्पेसिफिक खाने की एलर्जी नहीं होती।
राइट
एक अगर हम ब्रॉडली बात करें, कुछ लोगों में डेयरी प्रोडक्ट से बलगम ज्यादा बनता है, बनाना खाने से बलगम ज्यादा बनता है। ये एक जनरल गाइडलाइन है, बट ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि अगर आपको डेयरी प्रोडक्ट से प्रॉब्लम हो रही है तो दूसरे इंसान को भी होगी।
राइट
हर एक इंसान का एलर्जी पैटर्न अलग होता है। कुछ ऐसे लोग हैं जिनको एक पर्टिकुलर फूड खाने से ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, बट हम एक ब्रॉडली बात जरूर करते हैं, जब भी आपके Chest में इंफेक्शन हो तो थोड़ा डेयरी प्रोडक्ट्स को हम कम लें, ठंडी चीजें ना लें और बहुत ज्यादा खट्टा हम ना लें। ये तीन चीजों को अगर हम अवॉइड करते हैं तो हम मोटा मोटा तौर पे खाने की तरफ से हम प्रोटेक्टेड हैं।
डॉक्टर, अगर ज़्यादा कफ है तो इसमें ऐसा क्या खाएं जो ये बिल्कुल पूरी बीमारी सही हो जाए?
देखिए, जो खाने के अंदर जो एक ब्रॉडली हम बताते हैं कि आपको हनी लेना चाहिए, पानी ज्यादा लेना चाहिए, जिंजर लेना चाहिए और टर्मरिक, ये चार चीजें एक तरह से बहुत फायदा करेंगी। हनी, वाटर, जिंजर और टर्मरिक, ये तीन चीजें, मतलब टर्मरिक मतलब हल्दी, मतलब ये सारी चीजों को अगर हम देखते हैं किसी ना किसी तरह फॉर्म में अगर हम उसे खाने में कंज्यूम करें तो हमारे लंग्स की रिकवरी बहुत जल्दी होती है।
डॉक्टर, मेरा अगला सवाल आपसे यह है, इस इंफेक्शन से बचाव कैसे किया जाता है?
देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है बचाव करने का कि हमें अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग बना के रखना है। अब इम्यूनिटी को स्ट्रांग कैसे बनाएं? एक पहली चीज कि हमें जितना हो सके खुद तो स्मोक नहीं करना है और अपने आसपास भी सबको ये गाइड करना है कि स्मोकिंग हमें नहीं करनी है। हमें दूसरी चीज, अपने आप को अच्छा पौष्टिक खाना लेना है। पौष्टिक खाने से मतलब एक बैलेंस्ड फूड, उसके अंदर हाई प्रोटीन डाइट होती है, हाई कार्बोहाइड्रेट्स का एक प्रॉपर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट जाने चाहिए, फैट्स भी जाने चाहिए, हमें डाइटिंग नहीं करनी है। ये सारी चीजें बहुत जरूरी हैं। और जैसे ही आपको अर्ली लक्षण नजर आए किसी भी बीमारी के, अगर दो हफ्ते से ज्यादा लंबी खांसी चल रही है या तीन हफ्ते की खांसी चल रही है, उसको नॉर्मली निग्लेक्ट ना करें। कोई केमिस्ट से आप जाके कफ सिरप ले लेते हैं, वो गलत है। अपने डॉक्टर से, जो भी आपके नियरेस्ट डॉक्टर हो, चाहे आपकी फैमिली में डॉक्टर हो, कोई आपका रिलेटिव डॉक्टर हो, उनसे बात करके उसको राइट टाइम पे ट्रीट कर लेंगे तो वो बीमारी बढ़ेगी नहीं।
डॉक्टर, मेरा आखिरी सवाल आपसे यह है, क्या घरेलू उपचार से हम इसे ठीक कर सकते हैं?
देखिए, हर तरह को हर तरह के चेस्ट इन्फेक्शन को हम घरेलू उपचार से नहीं कर पाते, बट यस, जो एक बेसिक गले में खराश, बेसिक खांसी, थोड़ा बहुत अगर बलगम है, उन चीजों को हम घर पे मैनेज कर सकते हैं। लेकिन हमें उस चीज को अगेन मैं बारी बारी बात दोहराऊंगा, क्योंकि इस टाइम पे हम ऐसे बहुत पेशेंट देख रहे हैं जो सिर्फ घरेलू उपचार करते रहे। कोई कह रहा है हम गिलोय खा रहे हैं, कोई कह रहा है हम ये खा रहे हैं, हम कोई काढ़ा पी रहे हैं। इन चीजों को एक लिमिट तक ही फायदा होता है। अगर वो बीमारी निमोनिया का फॉर्म ले ले और एक इन्फेक्शन का फॉर्म ले ले तो घरेलू उपचार उसमें फायदा नहीं देंगे। आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिलके उसको राइट डायरेक्शन में लेके जाना है, चाहे एंटीबायोटिक की जरूरत है या एंटीवायरल की जरूरत है। कोविड के अंदर किसी भी तरह से अपने हेल्थ को लाइटली ना लें।
डॉक्टर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे तमाम सवालों के जवाब देने के लिए।
Thank you.
आज हमने अपने एक्सपर्ट से चेस्ट इन्फेक्शन के बारे में जाना, इसका इलाज कैसे किया जाता है और इससे बचाव कैसे किया जाता है। इसी तरह आगे भी हम आपको सेहत से जुड़ी जानकारी देते रहेंगे। अब हमें दीजिए इजाज़त, हम कल फिर हाजिर होंगे एक नए गेस्ट और एक नए शो के साथ। तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखें। और चलते चलते हम आपको बताना चाहते हैं टीवी नाइन डिजिटल के new initiative T V nine van के बारे में। आखिर क्या है ये न्यू इनिशिएटिव, देखते हैं इस छोटी सी वीडियो में।
Today, doctors are busier than ever providing care and advice to patients. And the reality is that an average patient now spends much more time in the waiting room than in the doctor's chamber. With such a captive audience, it's time to put their wait time to good use. Introducing T V nine Waiting Area Network that provides premium patient engagement experience through engaging and informative videos. These videos are created keeping in mind an Indian patient seeking medical attention. T V nine Waiting Area Network provides a perfect platform for educating the patients on everything a doctor's practice has to offer while elevating the doctor's brand at the same time. As a doctor, all you need is to have Wi-Fi at your clinic and we'll take care of the rest. We provide you with a T V, a media player, your clinic profile, and a playlist customized as per your practice. Combine all this with the regular news updates from T V nine and you have an awesome branding and marketing tool for your clinic. Write to us at W A N at T V nine dot com and we'll get in touch with you to set up our solution at your premises.